तो आज मैं बना रही हूँ आम पन्ना। काफ़ी दिनों के आम मेरे पास पड़े हुए थे तो सोचा इनका यूज़ कर लेती हूँ। तो इनको मैं पाँच या सात मिनट के लिए उबाल लूँगी। इतना ही उबालना है, बहुत ज़्यादा नहीं। हे गाइस, वेलकम बैक. और आज के वीडियो की शुरुआत में ढाई बजे से कर रही हूँ। रात को बारिश हुई है बहुत ज़्यादा और तूफ़ान भी आया था, जिस वजह से लाइट हमारी चली गई थी और जो सुबह के वीडियो के क्लिप हैं वो मैं शूट नहीं कर पाई। बैटरी मेरे फ़ोन की डेड थी और अभी आई है एक घंटा पहले, तो फ़ोन चार्ज किया है मैंने अभी और अभी साथ में पानी भी आ गया है। तो ये देखिए पानी कितना गंदा आया है रात की बारिश की वजह से। तो इतना ही थोड़ा सा पानी गंदा आता है, फिर बाद में पानी साफ़ आ जाता है। तो साफ़ पानी मैंने टंकी में लगा दिया है और ये देखिए सात मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं गैस बंद कर दूँगी और पानी इसका निकाल दूँगी और इनका मैं फिर पल्प निकाल लूँगी इस तरह से। और पुदीना भी मैं ले आई हूँ अभी, तो इनको मैं मिक्स करके इस मिक्सी जार में डाल दूँगी और फिर थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो नहीं भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा पानी। तो ये देखिए तैयार हो गया है। और इसमें मैंने नमक, थोड़ी सी चीनी और भुना हुआ जीरा भी ऐड किया है। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और नमक मैंने काला यूज़ किया है, या आप रॉक सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं है तो सादा नमक ही यूज़ कर लीजिए। अब मैं इसे सर्व कर देती हूँ। बच्चे और हस्बैंड स्कूल से आ गए हैं। तो मैंने डाल दी है पुदीने के पत्ते और फिर ऐड कर दूँगी आइस क्यूब और उसके बाद फिर जो मैंने आम पन्ना बनाया है वो डाल दूँगी। और फिर उसके बाद ऐड कर दूँगी मैं वाटर। तो ये तैयार हो गया मेरा आम पन्ना। और अब हम एंजॉय करेंगे। गर्मियों के लिए तो ये बेस्ट ड्रिंक है। हम जो फैंटा और ये कोका कोला इस तरह के जो ड्रिंक पीते हैं उनसे कहीं ज़्यादा बेटर है ये। और ये थोड़ा बच गया है, इसे मैं स्टोर करके रख लूँगी। और ये देखिए हस्बैंड आ गए थे स्कूल से, तो ये लेके आए थे आड़ू।
और अब हम आड़ू खाएँगे पहले। बहुत ही रसदार थे गाइस, बहुत ही ज़्यादा। और इसके बाद फिर थोड़ी देर बाद हमने एंजॉय किया अपना ड्रिंक। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूँगी। Bye bye.